ये कोई फ्लैगशिप किलर फोन नहीं है, सिर्फ एक प्रोसेसर फ्लैगशिप दे देने से कोई फोन अच्छा नहीं हो जाता। वन प्लस को जब फ्लैगशिप किलर बोला जाता था तब वहां बिल्ड क्वालिटी, सॉफ्टवेयर, कैमरा भी अच्छा होता था प्रोसेसर के साथ। गलती से भी इस फोन को फ्लैगशिप किलर मत समझ लेना, सब फेक मार्केटिंग है। अगर ये प्रोसेसर की वजह से फ्लैगशिप किलर लगता है तो बता दूं कि ये Redmi Note 13 Pro Plus इसका किलर है सिर्फ प्रोसेसर को छोड़कर। मैंने इस फोन को मार्केटिंग स्कैम बोला था, लेकिन अब लग रहा है कि इससे बड़े मार्केटिंग स्कैम तो ये फोन है। और ये सब बातें मैं हवा में नहीं कर रही, सब एक्सप्लेन करती हूँ प्रैक्टिकली। डिजाइन की बात करूं, मैंने इसे इस ब्लैक कलर में इसलिए मंगाया है कि दूसरा वाला चमकता भड़कता कलर किसी भी स्टैंडर्ड का नहीं लगता। ऑफ कोर्स कुछ लोग उसे ज्यादा पसंद करेंगे, चमकने को तो ये भी डिफरेंट लाइट में चमकेगा, लेकिन ये ज्यादातर टाइम सिंपल एंड क्लासिक ही लगेगा। कैमरा मॉड्यूल को अननेसेसरी इतना बड़ा बनाया गया है जिससे ऐसा लगे कि सबसे बड़े सेंसर इसी फोन में यूज किए गए हों। लेकिन ये डिजाइन नियो 7 प्रो के कंपैरिजन में अच्छी और उससे बेटर है। वहीं Redmi Note 13 Pro Plus की डिजाइन भी सिंपल है, थोड़ा कर्व है, जिसकी वजह से इसकी डिजाइन कुछ लोगों को अच्छी लगेगी और प्रीमियम भी फील होगी। iQOO का अच्छा पार्ट ये है कि इसका बैक ग्लास मैट फिनिश में है, जो फिंगरप्रिंट अट्रैक्ट नहीं करता। वहीं 13 Pro Plus का बैक ग्लास प्रीमियम लुक तो देता है, लेकिन फिंगरप्रिंट्स भी बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है, खास करके ये ग्लॉसी ब्लैक। बिल्ड क्वालिटी इस फोन की तीस हजार के ऊपर सबसे चीप लेवल की लगी। यहाँ जो भी ग्लास यूज किए गए हो या फिर इसका पॉलीकार्बोनेट फ्रेम का मटेरियल, दोनों ही शायद लोएस्ट क्वालिटी वाले हैं। फोन यूज करने पर लगा ही नहीं कि ये थर्टी नाइन थाउजेंड की प्राइस वाला फोन है। अब जो ये बोलना चाहते हैं कि फ्लैगशिप प्रोसेसर के साथ ऐसी ही बिल्ड क्वालिटी मिल सकती है इस प्राइस पर, तो वेट करें, उसका भी नंबर आएगा। ये Redmi Note 13 Pro Plus पहले मुझे इतना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन ये फोन इस iQOO Neo 9 Pro से बहुत प्रीमियम फील हो रहा है। यहाँ कॉर्निंग ग्लास विक्टस यूज किया गया है फ्रंट में। फ्रेम क्वालिटी भी iQOO से बेटर लग रही है। इसकी बिल्ड क्वालिटी चीप प्लास्टिक के डब्बे जैसी है। इसने Redmi Note 13 Pro Plus की वैल्यू और इज्जत दोनों ही बढ़ा दी है। iQOO को अगर कंपेयर ना करें तो ये अच्छा लगेगा उन लोगों को जो अभी तक प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी वाले फोन यूज नहीं किए हैं, लेकिन कंपैरिजन से ही तो इसे फ्लैगशिप किलर का नाम दिया जाएगा, तो कंपैरिजन करना पड़ेगा। आईपी रेटिंग की बात करूं तो यहाँ iQOO में IP54 की रेटिंग मिलती है, जबकि Redmi Note 13 Pro Plus में IP68 water and dust resistant की रेटिंग मिलती है। और ये सिर्फ डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से ही नहीं, डिस्प्ले क्वालिटी से भी Redmi से बेटर नहीं है। यहाँ जो पैनल यूज किया गया है वो पिंकिश टोन में कलर शो कर रहा है। OnePlus 12R का पैनल भी ऐसे ही कलर शो कर रहा था। Redmi की वैल्यू यहाँ भी बढ़ गई है, उसकी डिस्प्ले नेचुरल कलर शो कर रही है और मुझे इसकी डिस्प्ले ज्यादा शार्प लग रही है। ब्राइटनेस की गिमिक भी कुछ अलग लेवल पर है। मैंने YouTube पर भी कई सारे वीडियोस देखे, कहीं पर भी इसकी ब्राइटनेस 13 Pro Plus से ज्यादा नहीं लगी।
नॉर्मल यूज में इसकी ब्राइटनेस थोड़ी ज्यादा लग रही है। डिस्प्ले कूलर टोन वाली है तो एक ये रीजन भी हो सकता है। वहीं रेडमी के डिस्प्ले वार्मर टोन में है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये कम है। पुराने मॉडल के कंपैरिजन में तो अच्छी हुई है, लेकिन किलर टाइप का कुछ नहीं। कंटेंट वॉचिंग के लिए सिर्फ डिस्प्ले से काम नहीं चलेगा, स्पीकर्स क्वालिटी भी सुन लो।
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
मुझे साउंड तो दोनों की लगभग सेम ही लगी, लेकिन प्रेफरेंस 13 प्रो प्लस को ही जाएगा। डॉल्बी एटमॉस भी है यहाँ, तो ये आईक्यू से यहाँ भी बेटर है। ये फोन तीस हजार की प्राइस पर वैल्यू फॉर मनी नहीं लगा था, लेकिन जब इतनी चीप क्वालिटी के फोन से कंपेयर करा तो इसकी वैल्यू समझ आई और अभी तो इसकी वैल्यू और बढ़ेगी। सॉफ्टवेयर तो आईक्यू का सबसे चीप क्वालिटी का है। यहाँ मैं ये बात नहीं बोलूंगी कि यहाँ कितने ब्लोटवेयर्स थे और मैंने इस फोन को अच्छा दिखाने के लिए कितने डिलीट कर दिए। मैंने सच में इस फोन को क्लीन सेटअप करके यूज करना शुरू किया था, सारी ही परमिशन बंद कर दी थी और फिर भी इसके नोटिफिकेशन आ ही जाते हैं पता नहीं कहाँ से। अब तो नोटिफिकेशन भी बंद करने पड़े हैं। यहाँ एक सॉफ्टवेयर इशू देखने को मिला कि फोन की स्क्रीन बार-बार फ्रीज हो रही थी, लेकिन इसे दो तीन बार रीस्टार्ट किया, उसके बाद ये इशू देखने को नहीं मिला। जब मैंने इसके बारे में एक अपनी कम्युनिटी पर पोस्ट किया था तो वहां एक व्यूअर ने रिप्लाई किया कि ऐसा इशू उसने अपने नियो 7 प्रो में भी देखा था। यहाँ स्मूथनेस नाम की चीज ही नहीं। वन प्लस के पास ओएस भले ही कलर हो गया हो, लेकिन स्मूथ तो है। Xiaomi ने इस फोन को हाइपर ओएस का अपडेट भी नहीं दिया, फिर भी ये फोन बहुत ज्यादा स्मूथ है। स्मूथनेस तो Xiaomi की Oppo, iQOO, Vivo सबसे अच्छी है। जब हमें Apple, Google and Samsung नहीं लेना, चाइनीज ब्रांड के फोन ही लेने हैं, तो क्या iQOO और क्या Xiaomi, फिर तो जो अच्छा लगे वही ले लो। पर अभी तक इन दोनों में से 13 प्रो प्लस ही बेटर है। अब बस एक पॉइंट जहां ये फोन अच्छा है और वो है गेमिंग एक्सपीरियंस। प्रोसेसर मैंने इसलिए नहीं बोला क्योंकि स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 यहाँ सिर्फ गेमिंग के लिए दिया गया होगा बस, बाकी प्रोसेसर का यूज तो कुछ और किया नहीं होगा। ये फोन गेमर्स की जान है क्योंकि स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 सिर्फ 35,000 में मिल रहा है। गेम ही तो खेलना है, बाकी बिल्ड क्वालिटी, सॉफ्टवेयर से क्या ही फर्क पड़ता है। UFS 4.0 का स्टोरेज है टू फिफ्टी सिक्स जीबी मॉडल में और अच्छा है इनके पास ट्रिनिटी इंजन नहीं है, अगर होता तो यहाँ UFS 5.0 भी सुनने को मिल सकता था। तो अभी तक सिंपल सा कंक्लूजन है कि ये फोन गेमिंग के लिए अच्छा है, इसकी डिस्प्ले भी फ्लैट है। लेकिन यहाँ एक पॉइंट बोल दूं कि गेमिंग के लिए तो पोको एक्स सिक्स प्रो भी अच्छा है, जहाँ बिल्ड क्वालिटी, डिस्प्ले क्वालिटी इससे अच्छी नहीं तो सेम तो होगी ही। फिर थोड़ी एक्स्ट्रा पावर के लिए दस हजार एक्स्ट्रा क्यों पे करना। कैमरा क्वालिटी इसकी मुझे OnePlus 12R से बेटर लगी। फ्रंट कैमरा से फोटोज अच्छे हैं, लेकिन फोटोज को बहुत ज्यादा ब्राइट किया जाता है। नेचुरल टोन एंड HDR वाले नहीं लगेंगे। यहाँ भी 13 Pro Plus better photos click करता है, जो कि नेचुरल टोन में है और डिटेल भी इससे बेटर है। मेन कैमरा से भी फोटो क्वालिटी Redmi की ही बेटर है। मैंने सोचा था कि iQOO का कंपैरिजन किसी अच्छे फोन से करूंगी, लेकिन ये Redmi से भी बेटर नहीं होगा ये नहीं सोचा था। कैमरा क्वालिटी इसकी अच्छी है, लेकिन इसे पिक्सल या फिर सैमसंग से कंपेयर नहीं कर सकते। बस OnePlus 12R से बेटर है। वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों फोन के मेन सेंसर से की है 4K 30 FPS में। इनकी क्वालिटी आप देख सकते हैं। मेन कैमरा से जो वीडियो क्वालिटी है उसमें मुझे बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को तो नहीं मिला, फिर भी iQOO soft और पिंकिश टोन में वीडियो रिकॉर्ड करता है ह्यूमन सब्जेक्ट के, वही Redmi natural रखता है। फ्रंट से भी इनकी वीडियो क्वालिटी देख सकते हैं। फ्रंट वीडियो क्वालिटी तो iQOO की एकदम बेकार है, जो कि आपने इन वीडियो में देख ही ली होगी। बैटरी से शायद डिसअपॉइंटमेंट किसी को देखने को नहीं मिले, लेकिन इसका फ्रेम प्लास्टिक का होने के बावजूद मुझे ये थोड़ा वार्म लगा था इनिशियली यूज करने पर, तो स्क्रीन ऑन टाइम कम देखने को मिल सकता है। बैटरी लाइफ के लिए कोई डेडिकेटेड वीडियो ज्यादा बेटर होगा कुछ दिन यूज के बाद। यहाँ एक बड़ा पॉजिटिव पॉइंट ये है कि यहाँ type C to type C cable मिलती है और एक अच्छा अडेप्टर जो 65 वॉट तक PD 3.0 चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करता है। इस अडेप्टर को अदर गैजेट्स के लिए भी यूज किया जा सकता है और बॉक्स में ऐसा अडेप्टर मिलना वैल्यू ऐड करता है। अलग से 65 वॉट वाला पीडी अडेप्टर लो तो लगभग 2000 का मिलेगा। वैसे ये फोन भी 120 वॉट की चार्जिंग सपोर्ट वाला है, लेकिन इसका अडेप्टर iQOO की क्वालिटी का नहीं। अब यहाँ एक बड़ा नेगेटिव पॉइंट ये है कि यहाँ एनएफसी का सपोर्ट नहीं। मतलब कंपनी क्या सोचती है कि इस फोन को बाय करने वाले फोन से पेमेंट नहीं करेंगे। अगर किसी को सिर्फ स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के लिए ये फोन बाय करना है तो करो, कोई इशू नहीं, लेकिन ये मार्जिनल परफॉर्मेंस को छोड़कर पोको X6 Pro इससे बेटर वैल्यू प्रोवाइड करता है गेमिंग के पॉइंट से। वहीं ओवरऑल ये Redmi Note 13 Pro Plus इससे बेटर है। Redmi की अपनी प्रॉब्लम्स है जहां सॉफ्टवेयर टाइमली नहीं मिलते और लोगों का ट्रस्ट भी इससे हट गया है। लेकिन अगर आप iQOO का फोन यूज करने की सोच रहे हैं तो मैं ये iQOO से पहले Poco X6 Pro and ये Redmi Note 13 Pro Plus suggest करूंगी। उम्मीद करती हूँ कि आपने वीडियो पूरा देखा होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एंड टेक केयर।